शिंदे फडणवीस सरकार ने जय जय महाराष्ट्र माझा, गरजा महाराष्ट्र माझा गीत को महाराष्ट्र का आधिकारिक राज्य गीत घोषित करने का फैसला किया है। यह निर्णय उन्नीस फरवरी को शिवाजी जयंती के अवसर पर लागू किया जाएगा। इस फैसले के अमल में आने पर अब राष्ट्रगीत के बाद महाराष्ट्र का ये राज्य गीत गाया जाएगा।
जय जय महाराष्ट्र माझा, गरजा महाराष्ट्र माझा, जय जय महाराष्ट्र माझा, गरजा महाराष्ट्र माझा। भीमा वरदा कृष्ण कोयना भद्रा गोदावरी, एकपणाचे भरती पाणी मातीच्या घागरी, भीमथडीच्या तटानाया, भीमथडीच्या तटानाया, यमुनेचे पाणी पाजा। जय महाराष्ट्र माझा, जय जय महाराष्ट्र माझा, गरजा महाराष्ट्र माझा।
हाल ही में एन सी पी प्रमुख शरद पवार पर बयानबाजी कर विवादों में फंसे प्रकाश अंबेडकर ने अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ आपत्तिजनक बयान दिया है। प्रकाश अंबेडकर ने कहा कि प्रधानमंत्री आज सरकार की संपत्ति बेच रहे हैं और कल को वे देश बेच देंगे। अपनी बयानबाजी के दौरान अंबेडकर ने मोदी की तुलना शराबी से भी कर डाली। इसके साथ ही प्रकाश अंबेडकर ने कहा कि यदि दो हज़ार चौबीस में भाजपा सत्ता में नहीं आई तो वो मोदी और अमित शाह को जेल में डाल देंगे। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष चंद्रशेखर बावनकुले ने प्रकाश अंबेडकर द्वारा की गई बयानबाजी पर पलटवार किया है। बावनकुले ने प्रकाश अंबेडकर को मानसिक रूप से दिवालिया बताते हुए कहा है कि इस तरह की विक्षिप्त टिप्पणी से महाराष्ट्र के लोगों में असंतोष पैदा हो गया है और वे इसका निषेध करेंगे। विधान परिषद के चुनाव खत्म होने के बाद अब भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष चंद्रशेखर बावनकुले ने कांग्रेस के बागी उम्मीदवार सत्यजीत तांबे को खुला ऑफर दे दिया है। बावनकुले ने कहा कि यदि सत्यजीत तांबे भाजपा में आते हैं तो उनका स्वागत है। कहा जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी ने विधान परिषद चुनाव में सत्यजीत तांबे को अप्रत्यक्ष रूप से समर्थन दिया हुआ था और बावनकुले का ये बयान उसी बात का संकेत है। अचलपुर के विधायक और पूर्व मंत्री बच्चू कडू ने बड़ा बयान दिया है। बच्चू कडू ने कहा कि जब से शिंदे गुट ने बगावत की है तब से राज्य में राजनीतिक अस्थिरता आ गई है। बच्चू कडू के इस बयान को उनकी नाराजगी के तौर पर देखा जा रहा है। कहा जा रहा है कि मंत्रिमंडल का विस्तार नहीं होने के कारण बच्चू कडू शिंदे फडणवीस सरकार से नाराज हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा दस फरवरी को फिर से मुंबई का दौरा करने की संभावना है। यह एक महीने के भीतर पीएम की दूसरी यात्रा होगी। सूत्रों के मुताबिक पीएम मोदी दाऊदी बोहरा समुदाय की अरबी अकादमी के उद्घाटन के लिए मुंबई आ सकते हैं। बताया जा रहा है कि इस दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और सैयदना मुफद्दल सैफुद्दीन के एक साथ मंच साझा करने की उम्मीद है। पिछले साल गेटवे ऑफ इंडिया पर प्रदर्शन करने वाले छत्तीस छात्रों के खिलाफ दर्ज किया गया मामला मुंबई पुलिस ने वापस ले लिया है। इन सभी छात्रों ने दिल्ली के जे एन यू छात्रों पर किए गए हमले के विरोध में गेटवे ऑफ इंडिया पर प्रदर्शन किया था। मामला दर्ज किए जाने के एक साल बाद अब पुलिस को लगता है कि छात्रों का ये प्रदर्शन बिना किसी निजी हित या लाभ के लिए किया गया था। पुलिस का ये भी कहना है कि प्रदर्शन के दौरान सार्वजनिक संपत्ति को कोई नुकसान नहीं पहुंचा था। केंद्र सरकार की योजनाओं का देरी से लाभ मिलने के विरोध में राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी की सांसद सुप्रिया सुले द्वारा विरोध प्रदर्शन किया गया। पुणे जिला कलेक्टर कार्यालय के बाहर किए गए प्रदर्शन के दौरान सुप्रिया सुले ने इस योजना में भेदभाव का आरोप लगाया। सुप्रिया सुले ने कहा कि केंद्र सरकार की योजना पूरे देश के लिए है, न कि किसी राजनीतिक दल के लिए। ऑटो रिक्शा में लिफ्ट देने के बहाने से एक युवती पर बलात्कार करने का मामला सामने आया है। ये घटना नवी मुंबई के पनवेल में रविवार को देर रात घटी थी। बीस वर्षीय पीड़ित युवती काम के सिलसिले में पनवेल आई थी और रात करीब दो बजे कहीं जाने के लिए रिक्शे का इंतजार कर रही थी। इस दौरान आरोपियों ने युवती को लिफ्ट देने का झांसा देकर बलात्कार किया। युवती की शिकायत के बाद पुलिस ने सी सी टी वी फुटेज के आधार पर एक आरोपी को गिरफ्तार कर लिया, जबकि दूसरा फरार है। मुंबई अहमदाबाद हाईवे पर एक कार और लग्जरी बस की टक्कर में चार लोगों की मौके पर ही मौत हो गई है। जानकारी के मुताबिक मंगलवार की सुबह गुजरात से मुंबई की ओर आ रहे कार चालक ने नियंत्रण खो दिया और एक लग्जरी बस को टक्कर मार दी। इस हादसे में एक महिला समेत चार यात्रियों की मौत हो गई।